निमस्का विद्यार्थी मीत्रों आप सब मज़े में होंगे। मैं पारोल सेलर हिंडी क्लास में आपका स्वागत करती हूं। विद्यार्थी मीत्रों आज हम कक्षा पांच में विशय हिंडी पात चार सोच अपनी अपनी का अभ्याश करेंगे। विद्यार्थी मीत्रों पात चार सोच अपनी अपनी एक चित्र पात है। इस पात को हम चित्र के मात्यम से समझेंगे। यह पात बहुती मनभावक है। तो चलो विद्यार्थी मेत्रों हम सब यह चित्र को देखते हैं और उसे समझते हैं। तो चलो। विद्यार्थी मेत्रों स्क्रीन पर आपको एक सुन्दे ड्रश्य दिखाई दे रहा है। यह ड्रश्य गाउं का है। देखूं डूर परवत के पीछे से सुरज डादा निकल रहे है। सुबा हो गई है। परज निकलते ही पक्षी अपने अपने गोशलों से निकल कर आकाश में उड़ रहे है। गोशला यानी गुजराती मा मालो। सुरज निकलने पर पक्षी डाना चुगने के लिए निकल पड़े है। आपको गिन्ना है कि कितने पक्षी आकास में उड़ रहे है। गाउं बहुत छोता है। इसमें थोड़े गर दिखाई डे रहे है। आपको गिन्ना है कि कितने गर दिखाई डे रहे है। चलो हम किन्ते हैं एक, डो, टीन, चार और पांच। गर के पीछे मंदिर दिखाई डे रहा है। मंदिर के उपर क्या है? मुझे तो तजा दिखाई डे रही है। वैचे तो गाउं में कहीं सारे पेड है। लेकिन सबसे बड़ा पेड नार्य लिका है। आप स्क्रीन पर देख सकते हूँ। रास्ते में एक किसान जाता हुआ डिखाई डे रहा है। इसके हाथों में एक बड़ाशा डंडा है। सान के पीछे कौन डिखाई डे रहा है। मुझे तो एक कुट्टा डिखाई डे रहा है। देखो यह चरवाहा है। चरवाहा यानि बेर बकडियों को चराने वाला। चरवाहे के हाथ में एक बड़ी लकडी डिखाई डे रही है। बेर बकड़ीों को लेकर чारा चाराने के लिए निकल पड़ा है. बिड्यर्थी में तो राष्टे के नजडिक आपको क्या दिखाई दे रहा है? देखो द्यान से देखो. मुझे तो एक बगीचा दिखाई दे रहा है. बगीचे में आपको कौन दिखाई दे रहा है? बगीचे में डो लड़किया और एक लड़का दिखाई दे रहा है आप स्क्रीन पर देख सकते हो बगीचे में रंग बे रंगी टिटल्या दिखाई दे रही है आप जैसे छोटे बच्चे बगीचे में रंग बे रंगी टिटल्यों को पकरने के लिए उसके पीछे भाग रहे है आपको टिटल्या पसन है? टिटली यानी? टिटली ने गुजराती मा पतंग्यों केहवाई विट्यार्थी मेत्रों सुब का सूर्य, परवत, पशुपक्सी, गर, मंदीर, पेड, आडी के कारण ड्रश्य, बड़ा, मनभावन लगता है रश्य में सुब होते ही सब अपने-अपने काम के लिए निकल पड़े है हम चित्र में देख सकते है कि सुब होते ही सब लोग अपने-अपने काम के लिए निकल पड़े है मित्रों, आपने सुब सूरज को निकलते हुए देखा है आपने चीडियों को दाना चुकते हुए देखा है सोचो आपने टिकली को फूल पर बैठे हुए देखा है सोचो, सोचो और बताओ विद्याठी मित्रों, चलो, अब हम एक और प्रवुती करते है विद्याठी मित्रों, स्क्रीन पर आपको एक चित्र दिखाई दे रहा है ध्यान से दिखो चित्र को इस चित्र में आपको क्या दिखाई दे रहा है चित्र में कौन-कौन है गर के पीछे क्या है? पेड के नजडिक क्या है? यह द्रश्य सुब का है कि साम का आपको देखना है और देख कर आपको अपनी नौटबूक में चार से पाँच वाक्य लिखने होंगे ओके? विद्यार्थी मित्रों आसा करती हों कि आपको यह चित्रपाद अच्छी तरस से समझ में आ गया होंगा विद्यार्थी मित्रों यह चित्रपाद को आप दो तीम बार देखेंगे, समझेंगे इसके बाद आपको प्रश्नक के उत्तर तैयार करने होंगे फिर मिलेंगे दन्यवाद